चलिए अभी तो फ्री हिट है यहां और इस तरह से फ्री हिट का फायदा उठाते है रोईट शर्मा अब यह फ्रील्डिंग भी देखिएगा जहरा भाई साहब मज़ा आएगा अनंद आएगा आपको शौन मार्च की यह फ्रील्डिंग का एफट देखके अपने आपको रिस्ट्रेक्ट करना पड़ेगा ओवर स्टेप करने से और मुझे लगता है कि रोईट शर्मा इसका पूरा बर्फटूर फैदा उठाएंगे यहां से उनको अब यहां उनके पाउं पे अगर आप ध्यान देते तो वहां पर अच्छा फेलते बहुत अच्छी तरह से खेलते हैं चक्ता टीखिये बांसर बांसर का जब प्रैस होता है थे आपके पीम में दो ऐसे बल्लेबास है जो फुक शॉट बड़ी अच्छी तरह से किलते हैं एक है विराट फोली और दूसरे है रोहिच शर्मा वैतरीन शॉट यह जबरदस्त कमाल का हवाई फायर और जो करना चाहते थे इनबास की लाइन और लेंथ इनबास को मजबूर किया कुछ अलग करने के लिए यह पाच डॉट गेंदे और अच्छटे गेंद पे आए जेहरण तेरपन पे तीन कफेद गेंद रुकती नहीं है सतय पे पढ़ने के बाद टेस्ट मैच में इसी तरह आउट हुए थे राइब किया उतनी ऊपर नहीं थी गेंद जिसके लिए रोज शर्मा जाते जाने जाते हैं लॉंग लिवर थोड़ी थोटी होती है तो पुल कराते हैं उसी प्रकार को इसको कट करने के लिए ठूद लाइन खेलने की कोशिश करी इस टेंशन अफ दी आर्म्स पर खुश्किस्मत रहे रोज शर्मा गैप में गई गें आउट फिल्ड काफी तेजा सेड़ी का और चार रन गेंजीती पीटर सेडल से और इसी बीच रोई शर्मा का अर्शतक भी पूरा तीन विकेट भारत ने खोई उसके बाद इस तरीती की पारी की थी दरकार और इसे आगे बढ़ाना होगा अगर इस मैच के पास पहुँचना है भारत को और पर जीतना है बिल्कुल आशीश मुझे लगता है ये पारी बहुत ही जाते इंपॉर्टन थी हरत के पॉइंट व्यूसे और ये पार्टनर्शिप भाप तीन विकेट चारे नव पांचार रंग पे खोड़े तो इस तरीके की ये पार्टनर्शिप हुई है यही पार्टनर्शिप अगर अगले 10 या 15 ओवर खेल की है तो इंडिया के पास बहुत अच्छा मौक है इस इस तरह के शॉट्स लगाते रहें क्योंकि ओवर में अगर बाउंडरी आएगी तो फिर दबाओ गेमबास के उपर आ जाता है ये शॉट्ट जो है ये टी-20 की देन है अठार्वी गेन थी उन हुआ है चलिए अगास तो होग शुका है इस ओवर से बारा रन आए ओवर से और जब खाता खुल जाता एक बार फिर बाकी सब के खाते बंद हो जाते हैं गेन बाजों के खाते बंद कर देते हैं ये फिकाने पहुचाते ही देखिए कदमों का इस्तेमाल और इनका जो हाई बैक लिट है बाल की पिछे पर हार पहले ही गेन्द ओवर का दबाब डालना चाहते थे रोहिट शर्मा जायर विचिट्सन पे ये फिल शाट जबरबस्त शाट केलते ही है चौका होगा तुमाल का शाट बहुत कब ऐसे बल्लेबाज और अब तो ही चाहते है ये लिए चोटी गेन आदी पिछकों गेन और ये दूसरा चाहते है यह अच्छी ओवर साविट हो रिये तलिके बेही को नीचे लगते हैं पॉद अच्छा शॉट पॉद अच्छा शॉट थोड़ी से जोकें उठाई पर पॉद अच्छा शॉट थीन चोकें इस ओवर में 13 रंग और रोहित शर्मा सेंचुरी से सिर्फ 2 रंग दूर पिल्कुल सही सोच तो होने चीए हो आपे तो रंटूरे शतक तूरा रोहित शर्मा का 22 वा शतक एक दिवसे क्रिकेट में रोहित शर्मा एक और शांदार पारी साथवा शतक ऑस्चिलिया के खिलाव और यह तो बहुत यह अच्छा शतक था शुरुआ धीमी की थी क्योंकि तीन विप्टे फटाफट निकल पड़ी थी इस एक प्रियास था बड़ा स्टोक लगाने का का पर ऐसा हो नहीं सका खुशकिस्मत रहे गिंद बीच में गिरी टॉइनियास थे डीप मिड्विकेट पर मजिंदर को फुल्टॉस गेन ठके या तुए नजर आते हैं साथ इसमें तो कोई संदे नहीं फुल्टॉस गेन को मिस्किया खुशकिस्मत रहे चार रन बटो रहेंगे एक सट्राइब पात बारा है पिछले ओवर में भी एक बड़ परियास ट्रोप यॉर्कर डालने का था परियास इस बार छोड़ा नहीं रोई चर्माने कमाल का यह स्ट्रोप यहाँ पेजादा कुछ करना नहीं पड़ता बिल्कुल आप ने उनके चुने चुनाए इलाके में गिन डाल दी है और यह है उनका प्रतोप यह इनके ठाट जब यह बल्लेवाजी करते हैं अगर एक बार यह सेट हर जाएं तो कहना ही क्या एक और बढ़िया स्ट्रोप गैप में 213 पर पांच जैसा रोई शर्मा अभी तक कर रहे हैं फुल तॉस गेंद एक बार फिर लिड़ ओफ उपर था चार रन मिलेंगे और वो टपाने में वो काम्याब रहे हैं नहीं तो बल्ले के काफी निचले भाग में आके गेंद लगी थी थ्राव रननीती में कहूंगा स्ट्रोइनस और फिंच द्वारा जितनी गती ये गेंद हवा में डीप मिडविकेट इसके नीचे आएगा जी हाँ पकड़ लिया कैच मैक्समेल ने रोहिच शर्मा हुए आउट स्ट्रोइनस अनुभव का फाइदा और रोहिच शर्मा जो थे वो इस तरह से आउट हुए धीमिकती की गेंद उगलिया किस तरह से फेरी थी सीम के उपर गेंद उपर चड़ती चली गई और जब उन्होंने वो शॉट खेला तो वो उची जादा चली गई गेंद उतनी जादा दूर वो शॉट को भेज